हलो फेंट्स गुड बार्निंग कैसे हैं आप सब तोजी दिनाज शुकरवार का तारीख है 24 जून और सुबह के बज गए हैं चार साड़े दीन मुझे मैं उठ गई थी थी थोड़ा घूमा है मैंने और घूमने के बाद जो है पानी वानी पिया और अभी जब मैं खाने की त चल्दी आ गए थे फिर शाम को डॉक्टर के पास गए इभाग को लेकर और उसके बाद जो है फिर आते टाइम जो ही मांग की बुआ को लेकर आए तो ऐसे बाद बातों में मैंने कुछ भी जो वो शूट नहीं किया और अभी जो कम अपना जो है वो सब जो है वो सो रहे थ थी उनको खाने पूड़े तो यह फिर मैं बाद में पूड़े बना दूंगी अभी रोटिया जो है सिर्फ इमां के पापा की बनाओंगी उसके ज्यादा एक्स्ट्रा जो है उनके पैक जो मुझे करनी है वो बनाओंगी उसा ज्यादा मैं नहीं बनाने वाली हूं और उसक जाते हैं जब घर में फैमिली मेंबर बढ़ जाते ने तब और भी थोड़ा सा टाइम से चीज़े क्योंकि और बच्चों के अब तो पहले दो थे अब तीन बच्चे हैं तो थोड़ा सा और जल्दी उठके काम खतम करने पड़ते हैं अभी जो है टाइम हो गया सूबा के बच गए है पांच और यहां पर माराम से खड़े हो के जो है वो पीरियों पानी थोड़े मैं घुमूंगी कि मांके पापा जा चुके हैं ड्यूटी पर और यहां पर आपको दिखाऊंगी साइकल खड़ी दिख रही होगी आपको हमारे गर के सामने ना दो तीन जामुन के पेडर सुबों सुबह लोग जो है जामुन दोरने के लिए आ जाते हुआ हवा चलती है ने इसया तूकर नीचे गिर जाती है नीचे न वह मीचह पीछा रहते हैं शका लाभन थ send दिख्स्राव के जो हो इस उपना शूटशन को अब forged आखला सब्सक्तों में था सी गिर घ क्योंकि इमांग ने बिस्किट खुले छोड़कर यहां रख दिये और मुझे पता नहीं चला उससे जो है क्या हुआ कि चीटिया आगी और चीटिया आने की वजह से मेरे को लगानी पड़ी अब यह देखे मैंने बिल्कुल नया वाइप जो है वह लिया है पहले तो मैं इसक कुछ देरे के लिए उसको खुला छोड़ दूँगी और सुबह सुबह यह देखिए या तो एक भी बरतन नहीं था और सुबह सुबह कितने सारे बरतन हो गए कुकर कढ़ाई चाय के हो गए हैं और क्या ना मैं दूद का पतीला यह वो क्योंकि हमांग के पापा जो दूद पी कर गए थे तो उनका दूद का पतीला दूद के बरतन मतलब काफी सारे जो है वो बरतन ना करते करते जो है वो हो गए है तो बस अभी बरतन हमारे साफ हो गए है और अभी थोड़ दिर में मैं हिमांग की बुआ को भी उठा दूंगी फिर हम लोग आराम से बैठ कर पीएंगे चाय और यही होता है जब मैं अकेली होती हूँ न एक कप सुबह लेती हूँ एक कप शाम को लेती हूँ जब फैमली में कर दोंगी ताकि किचन फैला ना लगे और मैं आसा जाता हूँ जाते हैं कि बच्चे वालो घर में बिखा करके भी कर me Yeah time to clean कि degrade लकड़ी तो एक जो है वह ढ़ साफ कर गढू कृसरे मिलें लिए कोलीन से लुक हो यह वह साफ कर जाती प्ल में नहीं बहुत लिए क्लीन से नहीं ऑजाती हैं जो है वह अच्छा उन में वह पकलीन से साफ करके थोड़ी देर उसको फिर से खुला छोड़ दिया है क्योंकि क्या है थोड़ी सी हवा लग जाती है और चीजे जो है बंद बंद रहती है तो उन में नमी वेगरा बनने लग जाती है तो मैं क्या करती हूं कोई न कोई जैसे मैं खाना वेगरा बना रही होती न तो इ ताकि उनमी वगएरा ना बने चीजों में और टाइम टाइम से दाल वगएरा जो चीजे होती उनमें भी मैं जो है धूप लगवाती रहती हूं ताकि चीजे जो है उनमें किसी तरह का कीड़ा वगएरा वो ना लगे बहुत जरूरी होता है क्योंकि नहीं तो फिर इतने महेंगा सामान जो हो आता है और फिर थोड़ी सी लापरवाई की वज़े से सामान हो मारा खराब हो जाता है बहुत मैनस से जो है एक एक पैसा जो कमाया जाता है मशीन मैंने लगा के छोड़ दी है अभी जो है साथ-साथ में मैं बना लूंगी अपने लिए और इमां की और थोड़े बहुत जो बच्चों की ड्रेस वगएरा थी उन पर प्रेस करना यह सारे काम जो है मांगी बुआने किये मैंने उपर-उपर के मोटे-मोटे जितने काम होते मैंने वह निपटाए हैं जैसे कपड़े वगएरा धोना है आच्छा फिर मैंने एक रेसिपी भी ज चाय मैंने दीरे से उबलने के लिए छोड़ दिया जब तक स्विम गैस पर चाय उबलेगी तक ब्रेश कर लिए और समान को भी मैं साथ साथ में सेट कर दूंगी क्योंकि बच्चे उठे उठे उससे पहले जो है अपने काम जो निप्टा लेना तो ही ठीक रहता है और क्या मैं आप लोगों पता इतनी चाय नहीं पीती हूं तो आज जैसे दूसरी बार भी चाय प्योंगे ना मुझे पहले ही से अपने दातों में थोड़ा जीव सा जो मैसूस होने लग गया कि दातों में कुछ लगा हुए जीव पे कुछ लगा हुए तो चाय वेगेरा पीके बस लंज में यह रोटीद तक बनाना रह जाएगा और यहां पर मेठा पाझ यह सब्सक्राइद्द करने पाहां तो गाठे फूटती हैं आभी ये देखो तो मैं ठेंगे घोली कृषिश करें लियो एक वह इती है करची से तब तक जो है वह सारी गाठे जो निकल जाएंगी अभी बन रहा है नाश्ता शुबह यह पूड़े जो है उसके बाद अभी यह पूड़े बनेंगे साथ साथ में बच्चे भी जो है वह खाले गोर पूड़े तो एक ऐसी चीज है चाहिए अपने बासी भी खालो ना सुबह के शैम को भी खालो यह रात को बनाए तो सुबह भी खालो तो उनका टेस्ट ना बहुत ही जादा जो है वह आता है और यह देखे यह बनते देसी घी म सब के लिए था फटा फट बनाऊंगे सारे के सारे सब्सक्राइक भी सब्सक्राइल के खा+. तब तक जो इमांगी भुवा साथ-साथ में जहाड़ू वगरा जो लगा रही है और वरुन चला गया था टूशन पर वरुन को बीच में मैं टूशन पर भी छोड़कर आ चुकी उती हूँ यह था कि वरुन टूशन से है उससे पहले में घर के सारे काम जो हो खतम कर लूँ क कि फिर बाद में मुझे अपनी वीडियो के एडिटिंग वगरा भी करने है क्योंकि आज का ही व्लॉग है और आज ही जाने वाला है तो आप यह माले सुबह चार बज़े से मैं लगी वी हूँ और अभी दस बज़े जाके दस साड़े दस बज़े जाके मेरा जो है वह काम खतम हुआ है उसके बाद जो है एडिटिंग करूंगी कई वरों को लेने जाओंगी फिर टेलर के पास भी जाना है तो काफी सारे काम जो हो जाते हैं और एक मज़े तक आप लोगों के पास व्लॉग भी देना है क्योंकि कम से कम दो से धाई घंटे जो है वो एडिटिंग म क्योंकि क्या साथ साथ में सुखाते वे चलूंगी आज थोड़ा सा काम का बर्डन भी दोड़ा मेरा जो हो गया था अधर्वाइस मैं अगर कपड़े दोने के बाद मुझे जड़ पोचा करना होता ना तो मेरे को काम करते करते वैसे ही जो है वो एक बत जाना था और बीच बच्चों की पजामी बगेरा हो जाती है वेक वह कपड़े थे जादा तो नहीं एक बैट शीट जो है हमांग ने सब्जी के जो है निशान जो हो छोड़ दिये तो वह थे हो गया कपड़े मेरे साथ साथ में क्या करूंगी सुखाते विए चली जाओंगी और जैसे सुखा होगे ना आपके काम का बर्ड़न जो है उतना ही जो वह कम हो जाएगा अगर आप काम को पेंडिंग छोड़ते वे चलेंगे इसको अभी नी थोड़ी देर में कर लेंगे तो वह चीज़े जो है फिर बाद में मैनेज होना बहुत डिफिकल्ट हो जाती है आचा जी एक ना क हम और पॉड़ी व्लोग ऑन चाही इसक है तो आपको जो है मिरे घर का टूर मिल जाएगा और अगर आप साथ सात में चॉह किचन चुर के बारे में आफी सारे कोशना जो हैको मैं आ अश्टो आर। तो टो आ मैंघे चो जो है школ ri क्यंब प्लमन शराए ठीद मिल जाएगा ब कर दिखाने के लिए आज भी सो无ड़ कर रूगी ही कारूंगी 100% क्योंकि हम लोग जो हर रौस कोई था होता नहीं है ऐसा ही बात बातों में सारा टाम जो हमने निकाल दिया और फिर टाइम बहुत जादा लेट हो गया था अभी उसको मैं खोल के फिर मैं दिखाती सारी चीजे तो उसमें और भी जादा लेट हो जाता है वीडियो जो वो टाइम से नहीं जा पादी तो अकल के व्लॉग में वो सूट जो ब्लैक वाला मैं पक्का फूरा खोल के यहां पर जो देखे साथ साथ में मैंने सारे चीजे अरेंज भी करके रख दिया है एक सूट मेरा रह गया हाथ से दोने का और बच्चों ने अभी जो कपड़े निकालें वो रह गया क्योंकि एमांग ना चुका है वरून टूशन साने के बाद नाएगा तो इमांग जो न नोटिफिकेशन बैल को दबा देना ताकि आने वाले सारे व्लोग को नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर आ जाए